आज जब इतना अधुनिक डिजिटल इको सिस्टेम हमारे है तो सेंटिमेंट है वाइन नॉट इन्डिया शाथियों नया भारत अपने सामर्थ पर भरोशा करते हुए अपने संसाधनों पर भरोशा करते हुए आत्म निर्भर भारत को आगे बढ़ा रहा है और इस लक्ष की प्राप्ति के लिए मैनुफेक्टरिंग पर हमारा विशेश फोकस है मैनुफेक्टरिंग को बढ़ावा देने के लिए हम निरंतर रिफार्म्स कर रहे हैं रिफार्म्स के साथ साथ रिवोर्ड्स को आज देश की नीति का अहम माध्यम बनाया गया है पहली बार बस से जादा सेक्टर्स को एफिशन्सी और प्रोड़क्टिविटी आधारी इंसेंटिव के दाएरे में लाया गया है मुझे खुशी है कि बहुत कम समय में ही इसके पॉजिटिव रिजल भी देखने को मिल रहे हैं इसी तरह बहतर कनेक्टिविटी बहतर सुविधाएं और लॉजिस्टिक को कम्पिटिटिव बनाने के लिए चल रहे सब प्रयाज भी इंडुस्ट्री के लिए रिवाड ही है हमारे लाखों MSME के लिए चाहे उसकी परिभाशा को बदलना हो, क्राइटरिया में बदल लाना हो, सरकारी कॉंट्रेक्स में प्रायोरिटी हो या फिर लिक्विडिटी से जुड़ी समस्यों का हल करना हो, ये भी बहुत बड़ा पोत्साहनी है साथियों, देश आज करोडों युवाओं को अवसर देने वाले एंटरप्राइस और वेल्ट क्रेटर के साथ है आज भारत के युवाओं इनोवेशन के स्टार्ट अफ दुनिया में अपना नाम बना रहे हैं सरकार की एक एफिशन्ट और फ्रेंडली इकोसिस्टिम बनाने के लिए निरंतर कोशिच जारी है अब एसोचेम जैसे एसोशिशन को आपके हर मेंबर को भी यह सुनिश्चित करना है कि इसका लाब लास्ट माईल तक पहुँचे इसके लिए इंडस्ट्री के भीतर भी आपको रिफॉर्म्स को एनकरेज करना होगा जो बडलाव हम अपने लिए देखना चाहते हैं वही बडलाव हमें अपने संस्थानों में भी करने होंगे जितनी लिबर्टी जितना इंक्लूजन जितनी हैंड होल्डिंग जितनी ट्रांस्परंसी आप सरकार से सोसाइटी से चाहते हैं उतनाई ही इंडिस्ट्री के भीतर विमेन के लिए यूवाट टैलेंट के लिए छोटे उद्योगों के लिए हम सबको सुनिश्चित करना ही है हमें कॉर्पोरेट गवनन्स से लेकर प्रॉफिट शेरिंग तक दुनिया की बेस प्रैक्टिस को जल से जल अपनाना होगा प्रॉफिट सेंट्रिक एप्रोच के साथ ही हमें उसे परपज ओरिंटेट भी बनाने बनाएंगे तो सोसाइटी के साथ ज्यादा इंटिग्रेशन संभव हो पाएगा साथियों आपसे बहतर यह कौन समझ सकता है कि ओनेस्ट ओपिनिन का बहतर डिसिजन मेकिंग में कितना बड़ा रोल होता है कई बार हमें लोग मिलते हैं कहते हैं कि यह शेर बढ़िया है यह सक्टर बढ़िया है इसमें इन्वेस्ट कर दो लेकिन हम पहले यह देखते हैं कि वो सला देने वाला तारीप करने वाला खुद भी इन्वेस्ट में उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहा है या नहीं कर रहा ह यही बात economies पर भी लागू होती है। आज इंडियन economy पर दुनिया को भरोसा है। इसके प्रमाण है पैंडेमिक के दुरान जब पूरी दुनिया investment के लिए परिशान है तब भारत में record FDI और PFI आया है। दुनिया का यह confidence नए स्तर पर पहुँचे इसके लिए domestically भी हमें अपने investment को कई गुणा बढ़ाना है। आज आपके पास हर सेक्टर में investment के लिए संभावनाएं भी हैं और नए अवसर भी हैं। साथियों निवेश का एक और पक्ष है जिसकी चर्चा आवशक है। Research and Development, R&D, R&D पर होने वाला निवेश, भारत में R&D पर निवेश बढ़ाया जाना की बहुत जरूरत है। अमेरिका जैसे देश में जहां R&D पर 70% निवेश प्रावेट सेक्टर का होता है। हमारे यहां इतना ही पब्लिक सेक्टर द्वारा किया जाता है। इसमें भी एक बड़ा हिस्चा IT, फार्मा और ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में है। यानि आज जरूरत यह है कि R&D में प्रावेट सेक्टर की भागिदारी बढ़े हैं। क्रिशी, डिफेंस, स्पेस, एनर्जी, कंस्ट्रक्शन यानि हर सेक्टर में हर छोटी बड़ी कंपनी को R&D के लिए एक निश्चित एमांट ताय करना चाहिए है। साथियों, आज जब लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए हम मीशन मोड पर आगे बढ़ रहे हैं। तो हमें हर जियो पोलिटिकल डेवलप्मेंट पर तेजी से रियक करना होगा। ग्लोबल सप्लाइ चेन में आने वाली किसी भी अचानक आई डिमांड को भारत कैसे पूरा करेगा। एक प्रभावी मेकेनिजम होना जरूरी है। इसमें आप विदेश मंत्राले की भी मदल ले सकते हैं। कोवीड से इस संकट काल में हमने देखा है कि विदेश मंत्राले के पूरे नेटवर्क का बहतर उप्योग होने से किस तरह हम तेजी से अपने लक्ष हासिल कर सकते हैं। विदेश मंत्राले कॉमर्स एंड ट्रेड और एसोचम जैसे इंडस्ट्री के संगठोनों के बीच बहतर तालमेल आज समय की मांग है। मैं आपसे आग्रह करूँगा कि ग्लोबल ट्रांस्फोर्मेशन पर तेजी से रियक करने के लिए तेजी से रिस्पॉंस करने के लिए मेकनिजम बहतर कैसे हो इसके लिए आप हमें अवश्य अपने सुझाओ दें। आपके सुझाओं मेरे लिए बहुत मुल्यवान है। साथियों भारत अपनी जरुरतों को पूरा करते हुए दुनिया की मदद करने में भी सक्षम है। फार्मर से लेकर के फार्मा तक भारत ने ये कर दिखाया है। कोरोना काल में भी तमाम मुश्किलों के बावजूद भारत ने फार्मसी अप दो वर्ल्ड की जिम्मेदारी रिभाते हुए दुनिया भर में जरूरी दवाईया पहुचाई है। अब वैक्सिन के मामले में भी भारत अपनी जरूरते तो पूरी करेगा ही दुनिया के अनेक देशों की उमीदों पर भी खरा उतरेगा। साथियों, रूरल और अर्बन डिवाईड को कम करने के लिए जो प्रयास सरकार भी ते 6 सालों से कर रही हैं, इंडिस्ट्री उन प्रयासों को मल्टिप्लाय कर सकती है। एसोचेम के मेंबर्स हमारे गाउं के प्रोडक्स को ग्लोबल प्लेटफर्म देने में बहुत मदद कर सकते हैं। कि आजकल आप देखते सुनते होंगे कि कोई श्टडी आगई कि इस चीज में बहुत प्रोटीन है यह बहुत प्रोटीन रीच है तो लोग उसे खाना शुरू कर देते हैं। हम उसे इंपोड करना शुरू कर देते हैं हमें पता तक नहीं होता है कि हमारे घर में हमारे टेबल पर हमारी थाली में किस प्रगान से विद्येशी चीज़े भूझ जाती है हमारी यहां देश में ऐसी ही चीजों का कितना बड़ा भंडार है और यह भंडार देश के किसानों के पास है, देश के गावों में है, हमारी और्गिनिक फार्मिंग, हर्वल प्रोडर्स, ऐसी बहुत सी चीजे हैं, जिने S.H.M. द्वारा प्रमोड किया जाना चाहिए, दुनिया के बाजार में भारत की पैदावरों का डंका बजना चाहिए, इन से एक कंपोडिशन, और उसके लिए लगातार परदाएं होती है, कंपोडिशन कराकर, इनका प्रचार प्रसा करके इनके स्टार्ट अप्स को बढ़ावा देकर, आप ये कर सकते हैं, भारत सरकार हो, राज्य सरकारे हो, फार्म और्गनाशन हो, सभी को मिलकर इस दिशा में का करने की आवशक्ता है, अगर हमारे फार्म सेक्टर को बहतर प्रबोशन मिले, बहतर इन्फा सेक्टर मिले, बहतर मार्केट मिले, तो हमारी पूरी ग्रामिन अर्थेभावस्ता बुलंदी पर पहुंच सकती है, साथियों, 21 शदी की शुरुवाप में, अटल जी ने भारत को हाईवेज से कनेक्ट करने का एक बहुत बड़ा लक्ष रखा था, आज देश में, फिजिकल और डिजिटल इन्फा सेक्टर पर विशेज फोकस किया जा रहा है, गाउं के किसान की रीच भी डिजिटल ग्लोबल मार्केट तक हो, इसके लिए देश के हर गाउं तक ब्राडबेन कनेक्टिविटी पहुंचाने में हम जुटे हैं,